आज हम बात करने वाले हैं Realme के फोन में Personal Hotspot Settings कैसे करें तो इसके लिए आप अपने फोन में Settings को Open करिए फोन की Settings में आने के बाद आपको मिलेगा Connection and Sharing वाला Option इस पे आप किलिक करिए इस पे किलिक करके आपको मिलेगा Personal Hotspot इस पे आप किलिक करिए Personal Hotspot पे किलिक करके ऐसा Interface आएगा अब यहाँ पर First Option आएगा अपने फोन के Hotspot को चालू करने का तो देख सकते हैं यहाँ पर इस Option पे किलिक करके Hotspot को चालू कर सकते हैं नीचे आपको मिलेगा QR Code इस पे किलिक करके अपना Screen Lock एंटर करके अगर कोई QR Code स्कैन करके Connect करना चाहता है तो कर सकता है और आपको मिलेगा नीचे Hotspot Settings इस पे किलिक करिए First Option आएगा Name यहाँ पर अगर आप किसी दूसरे फोन में अपने Hotspot को Connect करेंगे तो यह इस नाम से Show कराएगा और उसके नीचे आपको मिलेगा Password का Option इस Password को Enter करके आप अपने Hotspot को दूसरे फोन में Connect कर सकते हैं नीचे आपको मिलेगा AP Band इस पे किलिक करके AP Band को Change कर सकते हैं और उसके नीचे आपको मिलेगा Visible to Other Devices तो यह आपका अगर बंद होगा तो इसे चालू करिए अगर आप Faster Hotspot को यूज करेंगे तो Wifi 6 Hotspot को चालू कर सकते हैं यहां से उसके बाद Back आएंगे और आपको मिलेगा Connection Management का Option इस पे किलिक करिए यहां पर अगर आप किसी फोन को Blacklist में अड़ करेंगे तो वो आपका Hotspot यूज नहीं कर पाएगा एक टाइम पर कितने Connection Connect कर सकते हैं आपके Hotspot से वो आप Maximum Allowed Connections पे किलिक करके Select कर सकते हैं हम यहां पर Select करेंगे दो Connection और यहां पर Data Limit सेट कर सकते हैं इस पे किलिक करके हम Select करेंगे 1 GB और यहां पर Back आएंगे उसके बाद आपको मिलेगा अगर 10 मिनट तक आपके Hotspot से कोई Phone Connect नहीं होगा तो Automatically आपका Hotspot बंद हो जाएगा तो इस Option को यहां से बंद चालू कर सकते हैं तो इस तरह से Hotspot Settings करें अपने Realme के Phone में अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें